हेलो एवरीवन, मैं हूँ रश्मि और आप सभी का स्वागत है मेरे नए वीडियो में। और आज की रेसिपी बहुत एक्साइटिंग है, जिसमें हम बना रहे हैं कढ़ी पकौड़े और जीरा राइस। वीडियो को अगर आपने पूरा देख लिया तो दोनों की एकदम परफेक्ट रेसिपी आपको मिल जाएगी और दोनों का कॉम्बिनेशन एकदम हिट है। तो सबसे पहले हम पकौड़े बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने एक चौथाई कप बेसन लिया है, जिसमें डाला है आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच अजवाइन, थोड़ा सा हींग और नमक। फिर इसमें पानी डालकर इसका एक स्मूथ बैटर तैयार कर लेंगे। तो थोड़ा ही पानी डालना है, इसको ज़्यादा पतला नहीं करना है। इसमें कोई सोडा या इनो डालने की ज़रूरत नहीं है, बस बैटर को अच्छे से फेंट लेंगे। इसमें कोई भी लम्स नहीं होने चाहिए। और इस तरह से थोड़ा सा थिक बैटर इसका तैयार कर लिया है। और कढ़ी के जो पकौड़े होते हैं वो बिना प्याज के भी बनाए जाते हैं, सिर्फ बेसन से। आज मैं प्याज वाला बना रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने लिया है एक प्याज और इसको इस तरह से बारीक काट लिया है। साथ में थोड़े से धनिया के पत्ते लिए हैं और एक हरी मिर्ची ली है। दोनों को बारीक काट लेंगे। और अगर तीखा थोड़ा ज़्यादा करना है तो मिर्च की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। वैसे कढ़ी थोड़ी तीखी थोड़ी खट्टी होती है। उसके बाद इस बैटर में डाल दिया है एक चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट और साथ में डाल देंगे बारीक कटा हुआ प्याज, हरी मिर्ची और धनिया के पत्ते। सब कुछ अच्छे से मिला लेंगे। तो ये पकौड़े वाला बैटर तैयार है, इसको हम साइड में रख देंगे। अब चलिए कढ़ी बना लेते हैं। तो कढ़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है आधा कप बेसन, बारीक वाले बेसन यूज़ करें इसमें। और फिर इसमें डाल देंगे तीन चौथाई कप दही। और दही अगर खट्टी है तो ज़्यादा अच्छा है। दोनों को एकदम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जिससे कि इसमें बिल्कुल भी लम्स ना रहें। तो सब कुछ अच्छे से मिला लेंगे और जब इसका एकदम स्मूथ बैटर तैयार हो जाए इस तरीके से, तब इसमें डाल देंगे पानी। पानी को बाद में डालेगा, पहले डालने से ये अच्छे से मिलेगा नहीं। तो इसमें डाल देंगे लगभग दो ग्लास पानी। पानी हमें और भी डालना होगा तो उसे बाद में डालेंगे। तो अभी इसमें दो ग्लास पानी डाल दिया है। तो पकौड़े और कढ़ी दोनों का मिक्सचर तैयार है। तो सबसे पहले हम पकौड़ों को तल लेंगे। तो यहाँ पे कढ़ाई में तेल गरम कर लिया है पकौड़ों को छानने के लिए। उसके बाद तेल जब अच्छे से गर्म हो जाए तो थोड़ा-थोड़ा पोर्शन लेकर इस तरह से पकौड़े इसमें डालते जाएंगे। कढ़ी की और भी कई सारी रेसिपी मैंने शेयर की है आपके साथ, जिसमें बिना प्याज के पकौड़ों को कैसे बनाते हैं या फिर punjabi kadhi कैसे बनती है, तो उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, आप चाहें तो उसको चेक कर सकते हैं। तो पकौड़े एक तरफ से सिक गए हैं, तो इस तरह से इसको पलट करके दोनों तरफ से अच्छे से सेक लेंगे। तो पकौड़े हो गए हैं, इसको छान करके निकाल लेंगे। और पकौड़े का साइज़ बड़ा या छोटा जैसा आपको रखना है रख सकते हैं। मैंने यहाँ पे इसको थोड़ा बड़ा ही रखा है। तो पूरा छान करके निकाल लेंगे। उसके बाद कढ़ाई में दो चम्मच तेल गरम कर लेंगे और इसमें डालेंगे आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच राई, थोड़ा सा हींग। हींग डालना इसमें बहुत ज़रूरी है, चाहे तो थोड़ा सा मेथी दाना भी डाल सकते हैं, थोड़ी सी सूखी लाल मिर्चें और थोड़े से कड़ी पत्ते। उसके बाद इसमें डाल देंगे एक से डेढ़ चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट।
अदरक लहसुन के ऊपर ही डाल देंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर। इसके ऊपर इसलिए डाला है जिससे कि हल्दी जले ना। उसके बाद एक मिनट के लिए इन सभी चीज़ों को हल्का सा भून लेंगे। उसके बाद इसमें डाल देंगे कढ़ी वाला मिक्सचर जो हमने तैयार करके रखा है। तो फ्लेम को लो पर रखेंगे और ये सारा सोल्यूशन इसमें डाल देंगे। तो ये सारा इसमें डाल दिया है। अभी ये थोड़ा गाढ़ा है तो इसमें डाल देंगे थोड़ा पानी। तो यहाँ पे मैं डेढ़ ग्लास पानी डाल रही हूँ। पानी हम बाद में भी ऐड कर सकते हैं, क्योंकि कढ़ी को जब हम पकाते हैं काफ़ी देर तक तो वो थोड़ा गाढ़ा हो जाता है तो हम बाद में भी पानी को ऐड कर सकते हैं। इसे मिला लेंगे और इसको उबलने देंगे। तो कढ़ी को हमें लगभग 20 से 25 मिनट तक पकाना है और बीच-बीच में इसको चलाते रहेंगे। तो जब तक कढ़ी पक रहा है तब तक हम jeera rice बना लेते हैं। वैसे कढ़ी स्टीम राइस के साथ भी बहुत अच्छा लगता है, लेकिन jeera rice के साथ ये और अच्छा लगता है। तो यहाँ पे मैंने लिया है एक ग्लास चावल, ये बासमती चावल है। इसको दो से तीन बार अच्छे से धो लेंगे। आप इसको किसी भी चावल से बना सकते हैं, जो भी चावल आप घर में खाते हैं उसे यूज़ कर सकते हैं। तो इसको मैंने धो लिया है। उसके बाद कढ़ी को दूसरे बर्नर पर शिफ्ट कर दूंगी और इसमें हम jeera rice बना लेंगे। हम इसको प्रेशर कुकर में बनाएंगे जिससे कि ये जल्दी से बन जाए। तो गैस पर एक कुकर चढ़ा दिया है और इसमें डालेंगे दो से तीन चम्मच घी। घी में बनाएंगे तो फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। फिर इसमें डाल देंगे कुछ खड़े मसाले। तो यहाँ पे मैंने डाला है एक तेज़पत्ता, दो छोटी इलायची, एक बड़ी इलायची, एक चम्मच भर के जीरा, थोड़ी सी दालचीनी। इन मसालों को हम थोड़ा सा चला लेंगे जिससे कि मसालों का फ्लेवर घी में अच्छे से आ जाए। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे चावल। तो जो चावल हमने धो करके रखा था वो सारा इसमें डाल देंगे। उसके बाद हमें हल्के हाथ से चावल को घी में अच्छे से मिला देना है। ज़्यादा मिलाएंगे तो चावल टूटने लगेगा, तो इसको एक बार मिक्स कर लेंगे। उसके बाद इसमें डाल देंगे आधा चम्मच नमक और फिर इसमें डालेंगे पानी। तो जितना हमने चावल लिया है एक ग्लास, उसका डेढ़ गुना पानी डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने डाला है एक ग्लास और ये आधा ग्लास। तो यहाँ पे मैंने डेढ़ ग्लास पानी डाला है। पानी डालने के बाद इसका ढक्कन बंद करके इसमें हाई फ्लेम पर दो सीटी ले आएंगे। तो यहाँ पे कढ़ी भी अच्छे से कुक हो गई है, लेकिन थोड़ी सी गाढ़ी हो गई है, इसलिए मैं यहाँ पे डाल रही हूँ थोड़ा सा गर्म पानी। इस समय अगर आप ठंडा पानी डालेंगे तो कढ़ी में दोबारा उबाल आने में टाइम लगेगा, इसलिए इस समय गर्म पानी डालें। तो यहाँ पे फिर से उबाल आ गया है और कंसिस्टेंसी भी एकदम सही है। जैसा गाढ़ा या पतला आपको रखना है वैसा रख सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने पकौड़े डाल दिए हैं। ऊपर से डाल देंगे नमक। नमक हमने पकौड़ों में ऑलरेडी डाला हुआ है तो उसी हिसाब से डालें। और ऊपर से डाल दिया है कटा हुआ हरा धनिया। सभी चीज़ों को मिला लेंगे।
तो यहाँ पे जो कढ़ी की थिकनेस है, इसको मैंने ज़्यादा मोटा नहीं रखा है, हल्का सा पतला ही रखा है, क्योंकि इसमें हमने बेसन यूज़ किया है तो ठंडा हो जाने के बाद ये थोड़ा और गाढ़ा हो जाएगा। तो इस तरह से इसकी थिकनेस रखी है। तो अब चलिए इसके ऊपर एक बढ़िया सा तड़का लगा लेते हैं। वैसे आप चाहें तो इसको ऐसे भी सर्व कर सकते हैं, लेकिन तड़का सही है और अच्छा लगता है। तो एक तड़का पैन लिया है, इसमें डालेंगे दो चम्मच देसी घी। बहुत सिंपल तड़का है ये, लेकिन इससे लुक और टेस्ट दोनों अच्छा आएगा। तो इसमें मैंने डाला है एक चम्मच साबुत धनिया, एक कश्मीरी लाल मिर्च इस तरह से तोड़ करके डाली है। इसको मिला लेंगे, गैस को ऑफ कर दिया है। तेल को थोड़ा सा ठंडा हो जाने देंगे और फिर इसमें डाल देंगे एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। हल्का सा ठंडा हो जाने के बाद ही इसको डालें, जिससे कि ये जले ना। उसके बाद इस तड़के को डायरेक्टली हम कढ़ी के ऊपर डाल देंगे और तड़के को इस तरह से ऊपर से थोड़ा सा मिला देंगे और ऊपर से डाल देंगे थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया। तो ये बहुत ही टेस्टी और एकदम मज़ेदार सी कढ़ी बनकर तैयार है। इस तरह से बनाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा बनाने में और बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा। तो कढ़ी तो रेडी है, अब चलिए राइस को चेक कर लेते हैं। तो इसमें दो सीटी आ गई है, मैंने इसको पहले ही बंद कर दिया था और जब कुकर से अपने आप स्टीम निकल जाए तभी इसको खोलना है। तो ये देखिए चावल भी अच्छे से कुक हो गए हैं और एकदम परफेक्ट jeera rice तैयार है। तो ऊपर से डाल देंगे कटा हुआ हरा धनिया और चावल को इसके साथ हल्के हाथों से मिला लेंगे, बस ऊपर नीचे इस तरह से पलट लेंगे। तो दोनों चीज़ें तैयार हैं, चलिए इसको फटाफट से सर्व कर लेते हैं। तो प्लेट में पहले मैंने jeera rice निकाल लिया है, उसके बाद इसमें डाल देंगे कढ़ी। और कढ़ी अगर बच जाती है और आप उसको बाद में खाते हैं तो मुझे तो वो और पसंद है। तो आपको कढ़ी के साथ क्या पसंद है ये कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इसको लाइक किए बिना ना जाएं और मेरे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करें।